William Henry Davis द्वारा अवकाश। आराम। व्लेश कवि डब्ल्यू एच डेविस द्वारा लिखी गई सबसे प्रसिद्ध कविताओं में से एक है। इस कविता में डेविस इस बात पर प्रकाश डालते हैं कि कैसे आधुनिकता ने हमें सादगी से अलग कर दिया। William Henry Davis इस कविता में आधुनिक जीवन के बारे में बात करते हैं। सभ्यता की प्रगति से आधुनिकता की ओर मानव जीवन पर कई हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं। इसने आधुनिक लोगों से सादगी छीन ली है। कवि के अनुसार आजकल एक व्यक्ति को केवल देखभाल और आराम की आवश्यकता होती है। प्राकृतिक वाइब्स का आनंद लेने के लिए किसी के पास अवकाश नहीं है। इस कविता में डेविस प्रकृति के महत्व को बताते हैं और बताते हैं कि कैसे ये किसी को अपनी आत्मा को जीवित रखने में मदद करता है। सारांश। William Henry Davis द्वारा अवकाश किसी के जीवन में अवकाश के महत्व पर प्रकाश डालता है और कैसे व्यस्त आधुनिक जीवन ने प्रकृति से अलग कर दिया है। इस कविता में डेविस प्रकृति के करीब होने के महत्व के बारे में बात करता है। कविता कुछ उदाहरणों से शुरू होती है कि कोई अपने शरीर से तनाव को बाहर निकालने के लिए क्या कर सकता है। यदि कोई केवल शरीर की परवाह करता है और यह भूल जाता है कि प्रकृति कितनी सुंदर और सुखदायक है तो यह उस व्यक्ति को आध्यात्मिक दरिद्रता की ओर ले जाएगा। इसके अलावा कवि प्रकृति की सुंदरता को चरित्रित करने के लिए कल्पना का उपयोग करता है। बस इतना करना है कि प्रकृति के करीब रहने वाले भिन्न प्राणियों की साधारण गतिविधियों पर खड़े होकर घूरना है। सारांश। William Henry Davis द्वारा अवकाश किसी के जीवन में अवकाश के महत्व पर प्रकाश डालता है और कैसे व्यस्त आधुनिक जीवन ने प्रकृति से अलग कर दिया है। इस कविता में डेविस प्रकृति के करीब होने के महत्व के बारे में बात करता है। कविता कुछ उदाहरणों से शुरू होती है कि कोई अपने शरीर से तनाव को बाहर निकालने के लिए क्या कर सकता है। यदि कोई केवल शरीर की परवाह करता है और यह भूल जाता है कि प्रकृति कितनी सुंदर और सुखदायक है तो यह उस व्यक्ति को आध्यात्मिक दरिद्रता की ओर ले जाएगा।
इसके अलावा कवि प्रकृति की सुंदरता को चरित्रित करने के लिए कल्पना का उपयोग करता है। बस इतना करना है कि प्रकृति के करीब रहने वाले भिन्न प्राणियों की साधारण गतिविधियों पर खड़े होकर घूरना है। अर्थ। कविता का अर्थ डिकोड करना कठिन नहीं है। कविता की सरलता पाठकों को इस बात पर आभास कराती है कि कितनी साधारण चीज़ें किसी व्यक्ति को गहराई तक छू सकती है। इसके अलावा कविता का शीर्षक अवकाश इस तथ्य पर प्रकाश डालता है कि व्यक्ति को अपने मन और आत्मा के लिए समय निकालना चाहिए। एक व्यक्ति को उस समय को साधारण गतिविधियों में निवेश करना होता है। कवि कुछ समाधान प्रदान करते हैं जिनका पालन करके व्यक्ति अपने मन को स्वस्थ रख सकता है। इसके अलावा प्रकृति के निकटता का महत्व कविता का मुख्य विचार है।